आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने फ़ोन को root कर सकते हो। आपका फ़ोन कोई भी हो, वीवो हो, सैमसंग हो, ओप्पो हो, कोई भी फ़ोन हो, अगर आप उसको root करना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा का पूरा लास्ट तक देखिए। सारा कुछ हम क्लियर करेंगे, कौन से एप्लीकेशन है जिसका हम यूज़ करेंगे, ये सारा कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बहुत क्लियर कट बता दूं, अगर आप फ़ोन को root करते हैं तो अगर आपका नया फ़ोन है, अंडर वारंटी है, तो रूटिंग प्रोसेस को फॉलो करने के बाद आपके फ़ोन की वारंटी खत्म हो जाएगी। तो इसको आप सोच समझ कर ही root करें। root करना डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन अगर आप एक बार आप वारंटी एक्सपायर हो गई तो फिर मे भी आपको दिक्कत आएगी। अगर आगे चल के आपका फ़ोन ख़राब होता है तो कंपनी उसके बदले आपको रिप्लेसमेंट या रिपेयर करके नहीं देगी। तो थोड़ा इतना अपने रिस्क पे आप इसे करिए। अब बात आती है अगर हमें करना है root तो हम करेंगे क्या। देखिए कुछ सेटिंग्स है, पहले उनको आपको अप्लाई करना है। इसके बाद मैं आपको एप्लीकेशन के बारे में बताता हूँ कौन सा एप्लीकेशन है जिसको आपको डाउनलोड करना है। तो जो पहले बेसिक सेटिंग है वो आपको ये है। सबसे पहले शुरू में आपको करना क्या है, आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। root करने से पहले ये सेटिंग्स आप अप्लाई करेंगे तभी आपके रूटिंग एप्लीकेशंस वर्क करेंगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन करने के बाद इसका आपको बाद जो 3 डॉट्स दिखाई देना, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है नीचे सेटिंग्स पे। सेटिंग्स के ऊपर आपको देखने को मिल रहा होगा प्ले प्रोटेक्ट, आपको इसी प्ले प्रोटेक्ट बटन पे कर देना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऐसी विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी। अगला काम आपका करना क्या है, आपको यहाँ पे जो सेटिंग का आइकन दिख रहा है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर ये पहले से इनेबल होगा, आपको इसको डिसेबल करना है। फिर से समझ लीजिए, अगर आपका इनेबल है तो इसे डिसेबल करना है। हालांकि आप देख लीजिए लिखा हुआ Play Protect won't be able to scan apps from the outside of Play. अगर आप इसको इनेबल कर देंगे तो जो बाहर से, जो प्ले स्टोर से जो बाहर के एप्लीकेशंस हैं उनको अगर आपको डाउनलोड करना है तो उनको स्कैन नहीं करेगा ये। आप परेशान मत होइए, ये एप्लीकेशन बिल्कुल 100% वर्किंग है और सेफ है, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, आपका डेटा एक्सेस नहीं करेगा ये। तो ये पहली सेटिंग्स थी जो आपको करनी है। इसके बाद सेकंड ऑप्शन पे आपको करना क्या है, आपको वहाँ पे एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। यहाँ पे आपको आइकन दिखाई दे रहा होगा Iroot का, आपको इस एप्लीकेशन को करना है डाउनलोड। डाउनलोड करने के लिए आपको इसका प्ले स्टोर पे ये एप्लीकेशन नहीं मिलेगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर इससे पहले के वीडियो में मैंने आपको एक Telegram group का लिंक दिया था, उसके बारे में बताया था कि आप जाकर टेलीग्राम में आप हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पर मैंने रूटिंग से लेकर के 4-5 एप्लीकेशन शेयर किए हैं। Iroot है उनमें से एक, Iroot है, किंगो है, वन क्लिक root है, सारे के सारे एप्लीकेशन मैंने वहाँ पे शेयर कर दिए हैं। इन केस कभी कभार बहुत रेयर केसेस में ऐसा होता है कि Iroot काम नहीं करता, तो अगर आपके फ़ोन में Iroot काम नहीं करता है तो वहाँ पे दूसरे एप्लीकेशन हैं, आप उनका यूज़ कर सकते हो। उसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, हमारे आपको जाना है टेलीग्राम चैनल ग्रुप को फॉलो करने है। ग्रुप को फॉलो करने की प्रोसेस मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, फिर भी अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहाँ पर आप जाकर Iroot का डायरेक्टली एप्लीकेशन भी दे दूंगा आपको मैं, डायरेक्टली लिंक भी, जहां से आप जाकर इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। और साथ ही साथ मैं आपको अपने ग्रुप का भी लिंक दे दूंगा, जहां से जाकर आप इसके रिलेटेड और भी जितने एप्लीकेशंस हैं आप उनको भी डाउनलोड कर सकते हो। तो फिर क्या करना है, आपको इस एप्लीकेशन को करना है डाउनलोड, और डाउनलोड करने के बाद आपको कर देना है इंस्टॉल।
ध्यान रखिए इंस्टॉल के उसको ओपन नहीं करना है, सिर्फ इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद आपको एक और सेटिंग करनी है, वो सेटिंग मैं आपको बता देता हूँ। सेटिंग करने के लिए फिर आपको करना क्या है, आपको अपने ही फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर मैं सेटिंग्स पे चला जाता हूँ। सेटिंग आइकन पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पहुँच जाएंगे। और अब हमें जाना है डेवलपर मोड पे। तो डेवलपर मोड पे हम कैसे जाएंगे? अगर हमें डेवलपर मोड पे जाना है तो आपके फ़ोन पे अगर यहाँ पर जैसे अबाउट फ़ोन दिखाई दे रहा है, आप सिस्टम्स पे जाएंगे तो यहाँ पे सिस्टम में आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आपके फ़ोन में अगर इनकेस ना दिखाई दे तो उसके लिए फिर आपको करना क्या पड़ेगा, आपको सबसे पहले जाना है आपको अबाउट फ़ोन पे। अबाउट फ़ोन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे देखना है, कहीं पे आपको दिख रहा होगा मॉडल बिल्ड नंबर, आपको बिल्ड नंबर पे चले जाना है। यहाँ पर ये रहा बिल्ड नंबर, आपको इसको 3 4 5 बार क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद क्या होगा, आप डेवलपर मोड आपका एक्टिवेट हो जाएगा। इसके बाद फिर आपको अगले स्टेप में क्या करना है, आपको स्टेप करके बैक जाना है और सिस्टम पे जाना है। यहाँ से आपका डेवलपर मोड है, यहाँ पे चले जाना है। जाने के बाद आपको यहाँ से इसको इनेबल कर देना है। इनेबल तो है ही है बाय डिफॉल्ट। इसके बाद आपको यहाँ से स्क्रॉल करते हुए नीचे चले जाना है और यहाँ पर आपको कहीं पे ऑप्शंस कुछ देखने को मिलेंगे। यहाँ पे लिखा है सेलेक्ट मॉक लोकेशन ऐप, यहाँ पर जरा देख लीजिए। इसी वाले ऑप्शन पे आपको जाना है और जिस भी आप एप्लीकेशन का यूज कर रहे हो रूटिंग के लिए, आपको ध्यान रखना है उस एप्लीकेशन को यहाँ से करना है सेलेक्ट। तो फिलहाल मैं Iroot एप्लीकेशन यूज करने वाला हूँ, तो मुझे क्या करना है, मुझे इसी पे कर देना है क्लिक। क्लिक करूंगा और यहाँ पर ये एप्लीकेशन दिखाई देगा, मैं इस पर क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैंने Iroot एप्लीकेशन को इनेबल कर दिया है। करने के बाद आप बैक जाऊंगा, बैक जाऊंगा, इसके बाद मैं इसको बंद कर दूंगा। अब अगले स्टेप में एक चीज़ और समझ लीजिए, अगर आपका फ़ोन का वाईफाई वगैरह कोई भी ऑन है उसको बिल्कुल बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद अगला स्टेप क्या होगा, फिर आपको बस और कुछ खास करना नहीं, आपको जाना है Iroot एप्लीकेशन को कर देना है ओपन। Iroot एप्लीकेशन को जब आप ओपन करेंगे तो आपसे बताएगा ये हार्मफुल है, आप फिर भी इसको ओपन करना चाहते हो तो आप यहाँ पर ओपन एनीवे कर दीजिए, don't worry, ये काम करेगा आपका। जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो ये आपका ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। यहाँ पे बता रहा है अभी तक कोई परमिशन नहीं है, क्या आपको परमिशन देनी है? अगर आपको परमिशन देनी है तो आपको करना क्या है, आपको यहाँ से इसको अलाउ कर देना है, गेट root एक्सेस पे क्लिक करना है और आपका क्या होगा, आपका यहाँ पर जो फोन है वो root हो जाएगा। मैं क्या करने वाला हूँ, मैं फिलहाल इसी पे कर देता हूँ क्लिक। एक चीज़ और मैं पहले से बता दिया है मैंने, अपने फ़ोन का जो भी वाईफाई वगैरह हो उसको बंद कर दीजिएगा। इसके बाद आपको इस पे कर देना है क्लिक। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो ये प्रोसेस आएगी और प्रोसेस होते होते से क्या होगा, आपका सिस्टम हो जाएगा। तो I am sure चीज़ें समझ में आ गई होंगी, क्या करना है, कैसे करना है। फिर भी अगर आपको दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन पे लिखिए, मैं उस पर एक सेपरेट अलग से वीडियो बना दूंगा आपका कौन सा फ़ोन है जो root करने में दिक्कत कर रहा है इस प्रोसेस को फॉलो करने के बाद भी। अगर फिर भी दिक्कत आ रही है उसे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिख दीजिए। तो आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। I am sure video पसंद आया होगा। अगर आपको अपना फ़ोन root करना है तो आप इसको इस्तेमाल करके root कर सकते हो। सारे के सारे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे जो भी आपको चाहिए होंगे इस चीज़ से रिलेटेड।
तो वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत जल्द हम फिर से मिलेंगे एक नए टॉपिक बात करते हुए। तब तक अपना खूब सारा।